हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल knowledge11 में। दोस्तों आज का हमारा वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, बहुत ही महत्वपूर्ण है एग्जाम को लेकर। जैसे कि आप जानते हैं आजकल हर एक एग्जाम में current affairs पूछा जाता है, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही VVI है दोस्तों किसी भी एग्जाम के लिए। railway, NTPC, एसएससी, उस सब के लिए आज का हमारा वीडियो खास है दोस्तों। तो आपसे एक रिक्वेस्ट है, अभी तक हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को स्किप ना करें दोस्तों। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहला हमारा सवाल है, सितंबर 2024 में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो एनसीबी का नया महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? सितंबर 2024 में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो एनसीबी का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला एस एस प्रधान, दूसरा अनिश दयाल सिंह, तीसरा अनुराग गर्ग, चौथा के विजय कुमार। तो दोस्तों एनसीबी के महानिदेशक अनुराग गर्ग को नियुक्त किया गया है। एनसीबी के महानिदेशक किसको नियुक्त किया गया है? अनुराग गर्ग। एनसीबी का महानिदेशक किसको नियुक्त किया गया है दोस्तों? अनुराग गर्ग। एनसीबी का नया महानिदेशक किसको नियुक्त किया गया है? अनुराग गर्ग को। अगला, भारत के पहले मानव अंतरिक्ष उड़ान मिशन का नाम क्या है जिसके 2024 के अंत तक लॉन्च होने की उम्मीद है? भारत के पहले मानव अंतरिक्ष उड़ान मिशन का नाम क्या है जिसे 2024 के अंत तक लॉन्च होने की उम्मीद है? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला चंद्रयान, दूसरा गगनयान, तीसरा मंगलयान, चौथा विक्रम। तो दोस्तों इसका नाम है गगनयान। क्या नाम है दोस्तों? गगनयान। भारत के पहले मानव अंतरिक्ष मिशन का क्या नाम है दोस्तों? गगनयान। अगला, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला के सिवन, दूसरा ए सोमनाथन, तीसरा जी माधवन नायर, चौथा एस एस किरण कुमार। तो दोस्तों इसरो के वर्तमान अध्यक्ष एस सोमनाथन है। कौन है दोस्तों? एस सोमनाथन। इसरो के वर्तमान अध्यक्ष कौन है दोस्तों? एस सोमनाथन। अगला, सितंबर 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की संयुक्त राज्य अमेरिका यात्रा में निम्नलिखित में से किस शिखर सम्मेलन में भागीदारी शामिल है? सितंबर 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की संयुक्त राज्य अमेरिका यात्रा में निम्नलिखित में से किस शिखर सम्मेलन में भागीदारी शामिल है?
आपके पास चार ऑप्शन है। पहला जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन, दूसरा क्वाड लीडर समिति, तीसरा ब्रिक्स शिखर सम्मेलन, चौथा आसियान शिखर सम्मेलन। तो दोस्तों ये है क्वाड लीडर्स समिति। कौन सा है दोस्तों? क्वाड लीडर समिति। इसकी कौन है दोस्तों? क्वाड लीडर समिति। इस सम्मेलन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीन दिन के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका की यात्रा पे हैं। 1975 के आपातकालीन का विरोध करने वाले को सम्मानित करने के लिए प्रतिवर्ष किस तारीख को संविधान हत्या दिवस मनाया जाता है? 1975 के आपातकालीन का विरोध करने वाले को सम्मानित करने के लिए प्रतिवर्ष किस तारीख को संविधान हत्या दिवस मनाया जाता है? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला 26 जनवरी, दूसरा 25 जून, तीसरा 15 अगस्त, चौथा 2 अक्टूबर। तो दोस्तों ये मनाया जाता है 25 जून को। कब मनाया जाता है? 25 जून। सभी संविधान हत्या दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों? 25 जून को। संविधान हत्या दिवस कब मनाया जाता है? 25 जून। अगला, सीआईएसएफ और बीएसएफ द्वारा पूर्व अग्निवीरों के लिए कांस्टेबल की कितनी प्रतिशत नौकरियां आरक्षित की गई है? सीआईएसएफ, सीआईएसएफ और बीएसएफ, सीआईएसएफ और बीएसएफ द्वारा पूर्व अग्निवीरों के लिए कांस्टेबल की कितनी प्रतिशत नौकरियां आरक्षित की गई है? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला पाँच परसेंट, दूसरा दस परसेंट, तीसरा पंद्रह परसेंट, चौथा बीस परसेंट। तो दोस्तों ये आरक्षित की गई है कुल दस परसेंट। कितनी परसेंट है दोस्तों? दस परसेंट। ये अग्निवीर, ये पूर्व अग्निवीर सैनिकों के लिए है। कांस्टेबल की पद कितनी परसेंट, कितनी प्रतिशत है दोस्तों? दस परसेंट, जिसमें सीआईएसएफ और बीएसएफ की है। 2020 में स्थापित कोलंबो सिक्योरिटी कन्वेंशन का उद्देश्य क्या है? 2020 में स्थापित कोलंबो सिक्योरिटी कन्वेंशन का उद्देश्य क्या है? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला, सांस्कृतिक आदान प्रदान को बढ़ावा देना, दूसरा क्षेत्रीय आर्थिक सहयोग को बढ़ावा देना, तीसरा समुद्री सहयोग का विस्तार करना, चौथा पर्यावरण, पर्यावरण, पर्यावरण संरक्षण का समर्थन करना। तो दोस्तों 2020 में स्थापित कोलंबो सिक्योरिटी कन्वेंशन का उद्देश्य है समुद्री सहयोग का बढ़ावा देना। किसको बढ़ावा देना? समुद्री सहयोग को बढ़ावा देना। इसमें भारत, श्रीलंका, और मालदीव था 2020 में, लेकिन 2022 में मॉरिशस भी शामिल हो गया। कौन हो गया दोस्तों? मॉरिशस। और फिर बांग्लादेश, बांग्लादेश इसमें शामिल होने वाला पांचवा देश बना। कोलंबो सिक्योरिटी का पांचवा देश कौन सा है दोस्तों? बांग्लादेश है। चौथा देश मॉरिशस है। तो दोस्तों इसका उद्देश्य क्या है? समुद्री सहयोग का विस्तार करना। क्या करना? समुद्री सहयोग का विस्तार करना। अगला, पेरिस 2024 ओलंपिक खेलों के लिए भारतीय दल के चीफ डी मिशन के रूप में किसे नामित किया गया? पेरिस 2024 ओलंपिक खेलों के लिए भारतीय दल के चीफ डी मिशन के रूप में किसे नामित किया गया? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला एमसी मैरी कॉम, दूसरा पीवी सिंधु, तीसरा गगन नारंग, चौथा अचंता शरत कमल। तो दोस्तों पेरिस ओलंपिक खेलों के लिए भारतीय भारत के तरफ से chef de mission chef de mission के रूप में गगन नारंग को नियुक्त किया गया। किसको? गगन नारंग को। किसको नामित किया गया दोस्तों? Gagan Narang. Chef de mission किसे नियुक्त किया गया दोस्तों? गगन नारंग को। किसको? गगन नारंग। अगला, पेरिस 2024 ओलंपिक खेलों के उद्घाटन समारोह के दौरान भारतीय दल के ध्वजवाहक कौन है? पेरिस ओलंपिक 2024 पेरिस 2024 ओलंपिक खेलों का उद्घाटन समारोह के दौरान भारतीय दल के ध्वजवाहक कौन है? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला गगन नारंग और एमसी मैरी कॉम, दूसरा पीवी सिंधु और अचंता शरत कमल, तीसरा एमसी मैरी और एमसी मैरी और कॉम और डी डॉक्टर पीटी उषा, चौथा पीवी सिंधु और गगन नारंग। तो दोस्तों ओलंपिक खेलों का उद्घाटन समारोह का ध्वजवाहक पीटी उषा और अंचला शरत कमल थे। कौन थे दोस्तों? पीटी उषा और अंचत शरत कमल। कौन थे दोस्तों? पीटी उषा और अंचत शरत कमल। कौन थे दोस्तों? पीटी उषा और अंचत शरत कमल। ये कौन थे? तो ओलंपिक खेलों के उद्घाटन समारोह के भारतीय ध्वज वाहक थे। कौन थे दोस्तों? पीटी उषा और आंचत शरत कमल। अगला, जुलाई 2024 में राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग के अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? जुलाई 2024 में राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला डॉक्टर संजय बिहारी, दूसरा डॉक्टर बी एन गंगाधर, तीसरा डॉक्टर रमेश कुमार, चौथा डॉक्टर अनिल मेहता। तो दोस्तों राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर बी एन गंगाधर को नियुक्त किया गया। किसको? Doctor B N Gangadhar. किसको नियुक्त किया गया है दोस्तों? Doctor B N Gangadhar. राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? Doctor B N Gangadhar.
तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ आज का हमारा वीडियो समाप्त हो जाता है। प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें और ऐसे ही current affairs देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, सपोर्ट करें। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। आज के लिए इतना ही।